Hello friends, welcome in medicine and GK with Dheeraj sir. तो हमारी जो फार्माकोलॉजी की क्लासिफिकेशन की सीरीज चली हुई है, तो नेक्स्ट पार्ट है हमारा सेवन। आज का जो हमारा टॉपिक है एंटी साइकोटिक एजेंट। साइकोटिक मतलब क्या होता है, जो साइको या मेंटली पेशेंट होते हैं उसके ट्रीटमेंट के लिए जो मेडिसिन यूज की जाती है उसके बारे में देखेंगे, उसका क्लासिफिकेशन देखेंगे, कितने प्रकार की कैटेगरी है हमारी। तो फर्स्ट है हमारी फिनोथायाजीन डेरिवेटिव्स। फिनोथायाजीन डेरिवेटिव्स कौन कौन सी होती है हमारी? क्लोरप्रोमाजीन होती है, ट्राईफ्लूपेराजीन होती है। ये जो आपकी क्लोरप्रोमाजीन है ये बहुत बार एग्जाम में पूछी जाती है कि किस डेरिवेटिव्स में काम करती है, किस कैटेगरी में आती है। नेक्स्ट है हमारा बुटाइरोफिनोन्स। बुटाइरोफिनोन्स में हमारी जो ड्रग आती है हेलोपेरिडोल और आपका ट्राईफ्लूपेरिडोल। हेलोपेरिडोल बहुत बार एग्जाम में पूछी जाती है, इसको आप अच्छे से नोट कर लेना। चलिए नेक्स्ट है हमारा रुओल्फिया एल्कलॉइड्स। रुओल्फिया एल्कलॉइड्स की अगर हम बात करें, इसमें हमारी रिजर्पाइन ड्रग आती है, ये भी इम्पोर्टेंट हो सकती है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट है हमारी डाईफिनाइल बुटाइल पिप्रिडीन्स। डाईफिनाइल बुटाइल पिप्रिडीन्स के बारे में अगर हम बात करें, इसमें जो ड्रग आती है हमारी कौन सी आती है बच्चों? पीमोजाइड और आपका फैनफ्लोरिडोल। पीमोजाइड और फैनफ्लोरिडोल ड्रग आती है दोनों इसके अंदर, जो आपकी डाईफिनाइल ब्यूटाइल पिप्रिडीन्स होती है। नेक्स्ट है आपका एटाइपिकल न्यूरोलेप्टिक्स। एटाइपिकल न्यूरोलेप्टिक्स के अंदर जो हमारी ड्रग आती है क्लोजापिन आता है, ओलानजिपिन आता है और आपका रेजरपेरिडोन आता है। ये आपका जो ये वाली ड्रग है ओलानजापिन, ये इम्पोर्टेंट ड्रग है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट है हमारा इंडोल डेरिवेटिव्स। इंडोल डेरिवेटिव्स की अगर हम बात करें, इसमें ड्रग आती है हमारी मालिन गोल। नेक्स्ट है आपका थिक्जोएंथीन डेरिवेटिव्स। थायोजेंथिन डेरिवेटिव्स के बारे में अगर हम बात करें, थायोजेंथिन डेरिवेटिव्स, तो इसमें ड्रग आती है हमारी क्लोरप्रोथाइजेन और आपका फ्लूपेंथीजोल आता है। नेक्स्ट है आपका सब्स्टिट्यूट बेंजामाइड्स। सब्स्टिट्यूट बेंजामाइड्स के बारे में अगर हम बात करें तो इसमें हमारी जो ड्रग आती है बच्चों सल्फीराइड्स आती है इसमें ड्रग हमारी। तो आज का जो हमारा टॉपिक था ये एंटीसाइकोटिक, ये कंप्लीट हो गया। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट क्लासिफिकेशन के साथ। All the best.